Subscribe कीजिए यूट्यूब चैनल न्यू आइडियाज़ को और दबाइए बेल आइकन हमारे वीडियोस को सबसे पहले देखने के लिए। नमस्कार, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel new ideas Y T में। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कंप्यूटर फंडामेंटल से संबंधित top fifty most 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 important questions के बारे में, जो कि U P P C L T G two, railway, bank और एस एस सी के साथ साथ O level में पहला मॉड्यूल एम वन और ट्रिपल सी एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से मोस्ट इम्पॉर्टेंट हैं। सो गाइस, वीडियो को शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन, कंप्यूटर साक्षरता दिवस मनाया जाता है। आपको बताना है कि कंप्यूटर लिटरेसी डे किस दिन मनाया जाता है, दस जनवरी, दो दिसंबर, पाँच जून या फिर बारह दिसंबर को। तो बिल्कुल इजी है। तो दो जो दो दिसंबर होता है इस दिन कंप्यूटर लिटरेसी डे मनाया जाता है। तो इसमें क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर सेकेंड, दो दिसंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक निबल में कितने बिट्स होते हैं? आपको यहाँ पर इंग्लिश पोर्शन में दिया गया है, a nibble consist of bits. So guys ध्यान दीजिएगा, जो एक निबल होता है, एक निबल उसमें फोर बिट्स होते हैं। कितने बिट्स होते हैं? फोर बिट्स होते हैं। जबकि एक बिट्स का, एट बिट्स का एक बाइट होता है, एक बाइट होता है और एक हज़ार चौबीस बाइट का एक के बी होता है और एक हज़ार चौबीस के बी का एक एम बी और एक हज़ार चौबीस एम बी का एक जी बी होता है। तो ये आपको मालूम होना चाहिए। तो इसमें क्या रहेगा, option number B four is the correct answer. Question number next, F A T stands for. F A T का पूर्ण रूप क्या होता है? तो ध्यान दीजिए, एफ ए टी का फुल फॉर्म होता है फाइल एलोकेशन टेबल। तो इसमें क्या रहेगा, option number A file allocation table. एक होता है एन टी एफ एस, तो इसका फुल फॉर्म होता है न्यू टेक्नोलॉजी फाइल सिस्टम। तो ये आपको ध्यान रखना है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, बाइनरी संख्या वन वन ज़ीरो वन वन का दशमलव समानांतर है। गाइस इस टाइप के क्वेश्चन आजकल एस एस सी खूब पूछ रहा है, तो आपको इस टाइप के क्वेश्चंस को सॉल्व करना आना चाहिए। सो गाइस बिल्कुल एक सिंपल सी इसकी ट्रिक होती है। वो ट्रिक क्या है, सबसे पहले आपको उस नंबर जो कि आपको दिया गया है बाइनरी फॉर्म में उसको नोट करना है। तो मैंने यहाँ पे इसको नोट कर लिया है one one zero one one. Then इसके बाद क्या करना है, आपको राइट साइड से इसमें नंबरिंग करना है। सबसे पहले आपको लिखना है वन, फिर इसका डबल टू, इसका डबल फोर, फोर का डबल एट, एट का डबल सिक्सटीन। अब आपको क्या करना है, उस नंबर्स को काउंट करना है जिसके नीचे वन लिखा गया है। तो आप यहाँ देखेंगे, मैं थोड़ा इसका कलर चेंज कर देता हूँ, तो ये आपका आ जाएगा जिसके नीचे वन लिखा हुआ है, ये टर्म आ जाएगा, ये टर्म और ये टर्म। तो यहाँ पर सिक्सटीन प्लस एट कितना होता है, twenty four, twenty four plus two twenty six और प्लस ट्वेंटी सेवन। तो इसमें क्या जाएगा, option number C twenty seven is the correct answer. Next question, system software है।
Operating system, M S Office, Chrome या फिर ब्राउज़र। तो ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर बात किसकी आई है? सिस्टम सॉफ्टवेयर की। तो इसके दो पार्ट होते हैं, एक आपका होता है ऑपरेटिंग सिस्टम, एक होता है ट्रांसलेटर। ठीक है, तो ये आपके दोनों ही क्या हैं? सिस्टम सॉफ्टवेयर हैं। अब क्वेश्चन ये आता है कि ऑपरेटिंग सिस्टम कौन कौन से होते हैं। तो जैसे आपका हो गया विंडो, लिनक्स, यूनिक्स, और हो सकता है कि आप लोग इस वीडियो को मोबाइल पे वॉच कर रहे हो तो जो आपके मोबाइल में ऑपरेटिंग सिस्टम होगा वो एंड्रॉयड होगा। तो Window, Linux, Unix, Ubuntu, Android, ये आपके सारे के सारे क्या होते हैं? ऑपरेटिंग सिस्टम होते हैं। अगर हम बात करें ट्रांसलेटर के बारे में तो असेंबलर, कंपाइलर और इंटरप्रेटर ये आपके एग्जाम्पल होते हैं ट्रांसलेटर के। तो इसमें क्या आ जाएगा? Option number A, operating system. जबकि जो क्रोम है और जितने भी ब्राउज़र होते हैं वो सारे क्या होते हैं? एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर होते हैं। जबकि एम एस ऑफिस एक पैकेज है। क्या है? पैकेज है। अगर हम बात करें एम एस ऑफिस वर्ड की तो वो आपका हो जाएगा एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर की, लेकिन जो एम एस ऑफिस है वो एक पैकेज है। तो इसमें क्या जाएगा? Option number A, operating system. Next, Bharat में निर्मित प्रथम कंप्यूटर है। ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर जब आपको इस टाइप क्वेश्चन देखने को मिले तो आप क्वेश्चन को बिल्कुल इत्मीनान से पढ़िएगा। यहाँ पर उसने पूछा है भारत में निर्मित प्रथम कंप्यूटर, तो इसका आंसर आएगा सिद्धार्थ। लेकिन अगर पूछता कि भारत में पहला सुपर कंप्यूटर, तो आपका आंसर आता परम एट थाउजेंड। अगर पूछता कि विश्व में निर्मित पहला कंप्यूटर, तो आपका आंसर आता क्रेवन। क्या आता? क्रेवन। अब क्वेश्चन ये आता है कि क्रेवन को किसने डेवलप किया था? तो एक कंपनी थी जिसका नाम था क्रे रिसर्च कंप्यूटर, जिसको नाइनटीन सेवेंटी सिक्स में डेवलप किया गया था। किसको? कंप्यूटर को, क्रेवन को। ठीक है, तो ये आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बेस टू में संख्याओं को कहा जाता है। तो ध्यान दीजिए, ऐसे नंबर्स जिनका बेस टू होता है उसको बोलते हैं बाइनरी नंबर सिस्टम। क्या बोलते हैं? Binary number system. अगर पूछता कि बेस टेन में संख्याओं को क्या क्या कहा जाता है तो आपका आंसर आता डेसिमल सिस्टम। कहने का मीन्स ये है कि अगर बेस टू रहेगा तो हम उसको बोलते हैं बाइनरी नंबर सिस्टम, अगर बेस रहता है एट तो उसको बोलते हैं ऑक्टल नंबर सिस्टम, अगर बेस होता है टेन तो उसको बोलते हैं डेसिमल नंबर सिस्टम, अगर बेस होता है सिक्सटीन तो उसको बोलते हैं हेक्साडेसिमल सिस्टम। तो अगर आपको नहीं मालूम था तो आप इसको नोट कर सकते हैं, क्योंकि ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो इसमें क्या जाएगा? Option number D, binary number system. Next, आपको इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट करना है, बिल्कुल इजी क्वेश्चन है। आपको बताना है कि फादर ऑफ कंप्यूटर किसे कहते हैं, यानी कि कंप्यूटर का पितामह किसे कहा जाता है? फंक को, मैकुलन, एडम स्मिथ या फिर चार्ल्स बेबेज। तो आपको इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय मूल के शिव अय्यादुरई किसके आविष्कार से जुड़े हुए हैं? कीबोर्ड से, इंटरनेट, ईमेल या फिर माउस। तो ध्यान दीजिएगा, जो ये शिव अय्यादुरई हैं ये आपके भारतीय हैं, लेकिन ये अमेरिकन भी हैं, यानी अमेरिका में ये निवास करते हैं, रहते हैं।
जो शिव अय्यादुरई हैं ये ईमेल से संबंधित हैं, तो इसमें क्या आ जाएगा? Option number third email is the correct answer. Next, को उच्च स्तरीय लैंग्वेज माना जाता है, वो कौन सी लैंग्वेज है जिसे हम लोग हाई लेवल लैंग्वेज कहते हैं? तो बिल्कुल सिंपल है, जो माइक्रोसॉफ्ट डॉट नेट है ये एक हाई लेवल लैंग्वेज है। इसके अलावा सी, जिसको नाइनटीन सेवेंटी टू में डेनिस रिची के द्वारा डेवलप किया गया था, ये भी एक हाई लेवल लैंग्वेज है, तो ये आपको मालूम होना चाहिए। जबकि जो आपका लिनक्स हो गया, विंडोज सेवन हो गया, ये आपके दोनों ही क्या हैं, ओ एस हैं, यानी कि ऑपरेटिंग सिस्टम। तो इसमें क्या रहेगा? Option number C Microsoft dot net. Next question, एक प्रिंटर का प्रकार नहीं है, इनमें से ऐसा कौन सा है प्रिंटर जो कि एक प्रिंटर नहीं है? तो ध्यान दीजिए, लेज़र प्रिंटर होता है, डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर होता है, चेन प्रिंटर होता है, लेकिन जेटलैग कोई भी प्रिंटर नहीं है, तो ये आपको ध्यान रखना है। ध्यान दीजिए, जो प्रिंटर हैं वो दो टाइप के होते हैं, या तो प्रिंटर इम्पैक्ट होगा या तो नॉन इम्पैक्ट होगा। अब क्वेश्चन ये आता है कि नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर कौन कौन से होते हैं, यानी उनके नाम क्या हैं। अगर हम बात करें नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर के बारे में, तो जैसे आपका हो गया, मैं लिख देता हूँ, जैसे हो गया इलेक्ट्रोमैग्नेटिक प्रिंटर, थर्मल प्रिंटर, ठीक है, इंकजेट प्रिंटर, लेज़र प्रिंटर, ये आपके चारों प्रिंटर कैसे हैं, नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर हैं। जबकि daisy wheel, chain printer, drum printer, dot matrix printer और लाइन प्रिंटर, ये आपके होते हैं नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर, तो आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, आस्काई का पूर्ण रूप है, आपको बताना है कि आस्काई का फुल फॉर्म क्या होता है। तो बिल्कुल सिंपल है, इसका फुल फॉर्म होता है American standard code for sorry American standard code for in information interchange, यानी कि option number B is the correct answer. Next question, के आविष्कार ने कंप्यूटरों की तीसरी पीढ़ी बनाई। जो तीसरी पीढ़ी के कंप्यूटर थे उसमें क्या यूज़ किया गया था? तो बिल्कुल सही है, आई सी। क्या यूज़ की गई थी? आई सी, जिसको बोलते हैं इंटीग्रेटेड चिप्स, ठीक है। अब क्वेश्चन ये आता है कि जो आई सी है वो किसकी बनी होती है? तो बनी होती है सिलिकॉन की। यहाँ पर बात आई है सिलिकॉन की, तो सिलिकॉन घाट किसे कहते हैं? ठीक है, तो वो आपका बैंगलोर, किसको? बैंगलोर को, जिसको हम लोग पहले कहते थे बंगलुरु, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है, जो बैंगलोर है वो आपका कर्नाटक स्टेट में है। तो इसमें क्या रहेगा? Option number second integrated chips. अब क्वेश्चन ये आता है कि जो ट्रांजिस्टर है उसे किस पीढ़ी में यूज़ किया गया था? तो वो आपका यूज़ किया गया था सेकेंड जनरेशन में, जबकि वैक्यूम ट्यूब को, जो वैक्यूम ट्यूब है इसको फर्स्ट जनरेशन में यूज़ किया गया था, और जो आपका वी एल एस I है इसको फोर्थ जनरेशन में यूज़ किया गया था। तो ये आपको मालूम होना चाहिए। नेक्स्ट, Office का प्रयोग करते समय सहायता प्राप्त करने के लिए आप क्लिक करेंगे। मान लीजिए आप एम एस ऑफिस में किसी भी software like Word, Excel, PowerPoint किसी भी सॉफ्टवेयर का यूज़ कर रहे हैं, अगर आपको हेल्प चाहिए तो आप उसके लिए कौन सी की प्रेस करेंगे? तो बिल्कुल इजी है, एफ वन की, जो कि सारे के सारे जो भी एम एस ऑफिस के सॉफ्टवेयर होते हैं उसमें यूज़ की जाती है। तो इसमें क्या जाएगा? Option number A F one key. Next, I P R का पूर्ण रूप है। आपको I P R का फुल फॉर्म बताना है, तो बिल्कुल सिंपल है, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स। इसमें क्या आ जाएगा? Option number third, intellectual property rights. Next question, D V D stands for, तो डिजिटल वर्साटाइल डिस्क। इसमें क्या रहेगा? Option number B, digital versatile disc. ठीक है। Next, device is required for the internet connection. अगर आप किसी डिवाइस में इंटरनेट कनेक्शन करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको कौन सी डिवाइस उसमें इंक्लूड करनी होगी, ऐड करनी होगी, तो वो आपका होता है एन आई सी कार्ड। अब क्वेश्चन ये आता है कि एन आई सी का फुल फॉर्म क्या होता है, तो नेटवर्क इंटरफेस कार्ड, यानी कि option number D N I C card, fourth number option सही हो जाएगा। Next question, is a bootstrap program in Linux. उसने पूछा है कि जो लिनक्स होता है उसमें जो बूट स्ट्रैप प्रोग्राम होता है उसका नेम क्या होता है। तो ध्यान दीजिए, यहाँ पर बात आई है लिनक्स के बारे में, तो हम यहाँ पर टिक करेंगे जी are you B. अगर पूछता कि is a bootstrap program in window, तो आपका आंसर आता option number D N T L D R. चूँकि यहाँ पर पूछा गया है लिनक्स के बारे में, तो इसमें क्या आ जाएगा? Option number B G R U B. Next question, computer में सभी प्रोसेसिंग की जाती है। जो कंप्यूटर होता है उसमें जो प्रोसेसिंग होती है वो किसके द्वारा की जाती है, तो वो की जाती है सी पी यू में। अब क्वेश्चन ये आता है कि सी पी यू का फुल फॉर्म क्या होता है, तो सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, यानी कि option number second is the correct answer. यहाँ पर आपको एक टर्म है कि रैम का फुल फॉर्म क्या होता है, तो रैंडम एक्सेस मेमोरी, तो इसमें क्या रहेगा? Option number second C P U. Next question, D B M S का फुल फॉर्म होता है। ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में कई बार रिपीट हो चुका है। तो डी बी एम एस का फुल फॉर्म होता है डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम, यानी कि option number B is the correct answer. Next, निम्नलिखित में से कौन से सबसे तेज, सबसे बड़े और सबसे अधिक महंगे कंप्यूटर्स हैं? Personal computer, super computer, laptop या फिर नोटबुक। तो ध्यान दीजिए, जो सुपर कंप्यूटर होते हैं वो सबसे फास्ट होते हैं, सबसे बड़े भी होते हैं और सबसे महंगे भी होते हैं। तो इसमें क्या जाएगा? Option number B super computer. अब क्वेश्चन ये आता है कि जो माइक्रो कंप्यूटर होते हैं, जो हम लोग के घर में कंप्यूटर होते हैं, वो कैसे कंप्यूटर होते हैं? तो जो भी आपके लैपटॉप होते हैं, डेस्कटॉप होते हैं, पॉम टॉप होते हैं, वो सारे सारे माइक्रो कंप्यूटर कहलाते हैं। तो इसमें क्या जाएगा? Option number B super computer. Next question, वह कौन सी प्रौद्योगिकी है जिसका प्रयोग क्षमता परीक्षण के मूल्यांकन में होता है? कहने का मीन्स ये है कि which is the technology used in the evaluation of aptitude test. जब भी आप लोग कंपटीशन एग्जाम का टेस्ट देते होंगे तो आपको वहाँ पर एक ओ एम आर सीट मिलती होगी, उसमें आप लोग ब्लिंक करते हैं ना, ब्लैक ब्लैक करते हैं, जो भी ऑप्शन सही होता है उसको आप कलर कर देते हैं। तो वो जो कॉपी होती है ना ओ एम आर सीट, उसको एक ओ एम आर के द्वारा स्कैन की जाती है। तो उसमें क्या आ जाएगा? Option number B O M R. ठीक है, next question, which of the following translates a program written in high level language into machine code. वो कौन सा ट्रांसलेटर है जो कि हाई लेवल लैंग्वेज को मशीनी लैंग्वेज में चेंज करता है? गाइस आप जानते हैं कि जो मशीनी लैंग्वेज है वो उसमें सिर्फ और सिर्फ दो बिट होती हैं, जीरो और वन, इसी को हम बोलते हैं मशीनी लैंग्वेज। तो वो कौन सा ट्रांसलेटर है जो हाई लेवल लैंग्वेज को मशीन लैंग्वेज में चेंज करता है? तो वो आपका होता है कंपाइलर। ठीक है, जबकि अगर पूछता कि असेंबली लैंग्वेज को मशीनी लैंग्वेज में, तो वो आपका होता है असेंबलर। तो इसमें क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर बी कंपाइलर, जो कि एक an example of a volatile memory is, वो कौन सी मेमोरी है जो कि वोलाटाइल मेमोरी होती है? तो वो आपकी होती है रैम, यानी कि रैंडम एक्सेस मेमोरी। ये आपके दो टाइप की होती हैं, एक होती है एस रैम, एक होती है डी रैम, यानी कि स्टैटिक रैम और डायनेमिक रैम। तो ये आपको मालूम होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, इमेज का एक्सटेंशन नहीं है। जो इमेज फाइल होती हैं उनका एक्सटेंशन इनमें से आपको दिया गया है चार ऑप्शन, इनमें से तीन तो हैं लेकिन एक नहीं है। तो डॉट जे पी जी होती है, डॉट जी I F भी होती है, डॉट पी एन जी भी होती है, लेकिन जो डॉट वेव है ये फाइल एक्सटेंशन होता है ऑडियो फाइल का। किसका होता है? ऑडियो फाइल का, ना कि इमेज फाइल का। तो इसमें क्या आ जाएगा? Option number fourth dot wave. Next question, program में बग से क्या आशय है? तो जो बग होती है उसको बोलते हैं एरर। मान लीजिए आपने कोई प्रोग्राम क्रिएट किया और उसमें कोई एरर आ गई है तो हम उसको बोलते हैं बग। क्या बोलते हैं? बग। तो इसमें क्या रहेगा? Option number first error. Next question, कंप्यूटरों में वायरस का संबंध निम्नलिखित में से है। तो जो कंप्यूटर में वायरस होते हैं वो आपका एक प्रोग्राम होता है। क्या होता है? प्रोग्राम होता है जिसे हम बोलते हैं वायरस। तो इसमें क्या रहेगा? Option number third. Next question, प्रयोगकर्ता परिचालन प्रणाली के साथ के सेट के माध्यम से इंटरैक्ट करते हैं। User interact with the operating system through a set of, तो वो आपकी होती हैं कमांड। तो इसमें क्या रहेगा? Option number first commands. Next question, Windows operating system का मालिक कौन है? तो ध्यान दीजिए जो विंडोज़ है, ठीक है, उसका मालिक है माइक्रोसॉफ्ट। तो इसमें क्या रहेगा? Option number fourth Microsoft. Next, S Q L का पूर्ण रूप है। तो एस क्यू एल का फुल फॉर्म होता है स्ट्रक्चर्ड क्वेरी लैंग्वेज, यानी कि option number B is the correct answer. Next question, मदरबोर्ड पर बायोस संचय करने के लिए मेमोरी का प्रयोग किया जाता है। कहने का मीन्स ये है कि जो हम जानते हैं कि जो बायोस होते हैं वो मदरबोर्ड पर स्टोर किए जाते हैं, लेकिन उसके लिए हम लोग किस मेमोरी का यूज़ करते हैं, तो वो आपकी होती है रोम, यानी कि रीड ओनली मेमोरी। इसके तीन टाइप होते हैं, एक आपका होता है ई रोम, एक आपका होता है पी रोम, एक आपका होता है ई ई पी रोम। तो ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा एक इम्पैक्ट प्रिंटर है? तो मैंने आपको अभी इम्पैक्ट प्रिंटर और नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर के बारे में बताया था। तो आप जानते हैं कि जो लेज़र है वो एक नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर है, जबकि इंकजेट ये भी एक नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर है, जबकि dot matrix, daisy wheel printer, chain printer, drum printer, ये आपके सारे ही सारे क्या हैं, इम्पैक्ट प्रिंटर हैं। तो इसमें क्या रहेगा, option number C is the correct answer. Next question, L C D projector के माध्यम से विद्यार्थियों को पढ़ाने के लिए कौन सा सॉफ्टवेयर यूज़ किया जाता है? गाइस अगर आप किसी स्टूडेंट को पढ़ा रहे हैं तो उसके लिए हम लोग एल सी डी प्रोजेक्टर का यूज़ करते हैं, लेकिन उसके लिए जो स्लाइड बनती हैं उसके लिए हम लोग किस सॉफ्टवेयर का यूज़ करते हैं, तो वो आपका होता है पावर पॉइंट, यानी कि option number D is the correct answer. Next, निम्नलिखित में से कौन से, ये तो क्वेश्चन आपको मैं करा चुका हूँ। नेक्स्ट, एक कीबोर्ड किस प्रकार का उपकरण है? तो ध्यान दीजिए, keyboard, track ball, mic, O C R, O M R, M I C R, light pen, ये आपके सारे के सारे इनपुट डिवाइस हैं। तो इसमें क्या रहेगा, option number C input device. Next question, U S B है, आपको यू एस बी का फुल फॉर्म बताना है, तो होता है universal serial bus. Option number B is the correct answer. और जो यू एस बी होता है वो एक टाइम पर वन ट्वेंटी सेवन डिवाइस को कनेक्ट कर सकता है। तो इसमें क्या रहेगा, option number B universal serial bus. Next question, M B R का प्रथमाक्षर है, यानी कि आपको एम बी आर का फुल फॉर्म बताना है। तो एम बी आर का फुल फॉर्म होता है मास्टर बूट रिकॉर्ड, यानी कि option number C is the correct answer. Next, which of the following is a non volatile memory. आपको बताना है कि इनमें से ऐसी कौन सी मेमोरी है जो कि नॉन वोलाटाइल है। तो ध्यान दीजिए, जो आपकी रीड ओनली मेमोरी जिसको बोलते हैं रोम, ये एक नॉन वोलाटाइल मेमोरी है। तो इसमें क्या जाएगा, option number B read only memory, जबकि जो रैम है वो वोलाटाइल मेमोरी होती है। Next question, the input device that is most appreciate for playing games on a play station is. Game को खेलने के लिए हम लोग किस इनपुट डिवाइस का यूज़ करते हैं, तो वो आपका होता है जॉय स्टिक, यानी कि option number A joystick is the correct answer. Next question, पहली हाई लेवल प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है। आपको बताना है कि कौन सी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज जो कि हाई लेवल है वो सबसे पहले डेवलप की गई थी? तो वो आपकी थी फोरट्रॉन। क्या थी? फोरट्रॉन। अब क्वेश्चन ये आता है कि फोरट्रॉन का फुल फॉर्म क्या होता है? तो फार्मूला ट्रांसलेशन इसका फुल फॉर्म होता है। यहाँ पर स्पेलिंग गलत लिखी गई है, F O R T R A N होता है, यानी कि फार्मूला ट्रांसलेशन। अब क्वेश्चन ये आता है कि फोरट्रॉन को कब डेवलप किया गया था? तो नाइनटीन फिफ्टी सिक्स में फोरट्रॉन को डेवलप किया गया था, यानी option number third is the correct answer. Next, computer की भौतिक बनावट कहलाती है। तो जो कंप्यूटर होता है उसका भौतिक बनावट कहलाता है हार्डवेयर। क्या कहलाता है? हार्डवेयर, जिसको हम छू सकते हैं, जिसके अंदर इलेक्ट्रिक करंट सप्लाई हो सकती है। जबकि जो सॉफ्टवेयर होता है उसको ना तो हम देख सकते हैं, लेकिन वो एक प्रोग्राम का सेट होता है और सेट ऑफ प्रोग्राम को हम बोलते हैं सॉफ्टवेयर। तो इसमें क्या रहेगा? Option number A hardware is the correct answer. विश्व का प्रथम इलेक्ट्रॉनिक डिजिटल कंप्यूटर है। यहाँ पर बात किसकी आई है? विश्व के प्रथम इलेक्ट्रॉनिक डिजिटल कंप्यूटर के बारे में, तो वो आपका था इनिएक। क्या था? Option number A. अब क्वेश्चन ये आता है कि इनिएक का फुल फॉर्म क्या होता है? तो electronic numerical integrator and computer. तो इसमें क्या रहेगा? Option number first ENIAC. Next question, C P U कार्य नहीं करता है। तो जो सी पी यू है वो कौन सा कार्य नहीं करता है? वो इंस्ट्रक्शन को फेचिंग भी करता है, डेटा को प्रोसेस करता है, लेकिन डेटा को परमानेंटली स्टोर नहीं करता है। तो इसमें क्या रहेगा? Option number third, store data permanently. Next, programming भाषा में लिखे गए मूल प्रोग्राम को कहते हैं, तो वो आपका होता है सोर्स प्रोग्राम। क्या होता है? Source program. तो इसमें क्या रहेगा? Option number A source program. Next question, big iron के रूप में कंप्यूटर जाना जाता है। तो बताइए सर वो कौन सा कंप्यूटर है जिसे हम बोलते हैं बिग आयरन कंप्यूटर? तो वो आपका होता है मेन फ्रेम कंप्यूटर, जिसे हम बोलते हैं big iron computer. Next question, micro processor का निर्माण करने वाली कंपनी है, तो वो आपकी पेंटियम एक कंपनी है जो कि माइक्रो प्रोसेसर का निर्माण करती है। तो इसमें क्या रहेगा? Option number third Pentium is the correct answer. Next, Window एक जी you I based O S है। आपको मालूम होना चाहिए जो विंडोज़ है वो एक जी यू आई यानी कि graphical user interface based operating system है। बेंगलोर को भारत की सिलिकॉन घाटी कहते हैं। क्वेश्चन आपके एग्जाम में कई बार आ चुका है। भारत का प्रथम computerised post office New Delhi का है। आपको बताना है कि कंप्यूटर साक्षरता दिवस कब मनाया जाता है। इस क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है। सो गाइस, मुझे आशा है कि आपको सेशन पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं, चैनल पर चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं और अपने दोस्तों को शेयर कर दीजिए ताकि उन तक भी ये वीडियो पहुंच सके। सो गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। Thank you friends.